नमस्कार मित्रों, जैसा कि आप जानते हैं, हम mppsc के सिलेबस के अनुसार hindi विषय की assistantprofessor की परीक्षा के लिए सिलेबस पर ध्यान दे रहे हैं और उस पर चर्चा कर रहे हैं। और यहाँ पर अभी हमारी इकाई नौ की कवि जो हैं, मध्य प्रदेश के प्रमुख कवि हैं, उन पर बातचीत चल रही है। उनके ही अंतर्गत श्री कृष्ण सरल जो हैं, एक बहुत महान क्रांतिकारी कवि हुए हैं। शहीदों के चारण कवि कहते हैं वो अपने आप को। उन्हीं की चार कविताओं पर हम प्रकाश डालेंगे। उनके चार कविताओं के नाम हम पहले जान लेते हैं। पहली कविता है मैं फूल नहीं कांटे अनियारे लिखता हूँ। दूसरी कविता है मैं अमर शहीदों का चारण। तीसरी कविता है देश से प्यार। चौथी कविता है शहीद। चार कविताएँ हैं प्रमुख रूप से। इनमें से पहली कविता है मैं फूल नहीं कांटे अनियारे लिखता हूँ। सबसे पहले हम कवि का परिचय ले लेते हैं, किस प्रकार से उन्होंने अपनी काव्य यात्रा पूरी की, उन्होंने अपने जीवन में क्या-क्या पद प्राप्त किए, क्या-क्या उन्होंने रचनाएँ की, ये सब पर हम पहले बातचीत कर लेते हैं, फिर उसके बाद कविताओं पर आएँगे। श्री कृष्ण सरल जी का जन्म 1 जनवरी 1919 को हुआ था। मृत्यु हुई थी 2 सितंबर 2000 को। वे एक भारतीय कवि और लेखक थे। भारतीय क्रांतिकारियों पर उन्होंने अनेक पुस्तकें लिखीं, जिसमें 15 महाकाव्य थे। 15 महाकाव्य लिखना मित्रों अपने आप में बहुत बड़ी बात है। सरल जी ने अपना संपूर्ण लेखन भारतीय क्रांतिकारियों पर ही किया। उन्होंने लेखन में कई विश्व कीर्तिमान स्थापित किए हैं। सर्वाधिक क्रांति लेखन, सर्वाधिक महाकाव्य लिखने का श्रेय सरल जी को ही जाता है। उनके द्वारा भारतीय सैनिकों की बलिदानी परंपराओं का स्मरण कराते राष्ट्रवादी काव्य के लिए उन्हें युगचारण भी कहा जाता है। उनके द्वारा रचित मैं अमर शहीदों का चारण hindi bhasha की एक लोकप्रिय कविता है। मध्य प्रदेश की साहित्य अकादमी द्वारा श्री कृष्ण सरल के नाम पर कविता के लिए श्री कृष्ण सरल पुरस्कार प्रतिवर्ष प्रदान किया जाता है। मध्य प्रदेश के द्वारा जो है उनके नाम पर एक पुरस्कार दिया जाता है। श्री कृष्ण सरल जी का जन्म मध्य प्रदेश के गुना में 1 जनवरी 1919 को हुआ था। गुना जिले के अशोकनगर में, उस समय अशोकनगर जिला नहीं हुआ करता था, वर्तमान में अशोकनगर मध्य प्रदेश का एक जिला है। इनके पिता का नाम श्री भगवती प्रसाद, माता जी का नाम यमुना देवी। सरल जी शासकीय शिक्षा, सरल जी की शासकीय शिक्षा महाविद्यालय, क्षमा कीजिए, सरल जी शासकीय शिक्षा महाविद्यालय उज्जैन में प्रोफेसर के पद पर कार्यरत रहे। वे स्वयं स्वतंत्रता संग्राम सेनानी रहे तथा अध्यापक के पद से निवृत्त होकर आजीवन साहित्य साधना में रत रहे। उन्होंने विभिन्न संस्थाओं के द्वारा, उन्हें विभिन्न संस्थाओं के द्वारा भारत गौरव, राष्ट्र कवि, क्रांति कवि, क्रांति रत्न, अभिनव भूषण, मानव रत्न, श्रेष्ठ कला आचार्य आदि अलंकरणों से विभूषित किया गया। राजर्षि पुरुषोत्तम दास टंडन से प्रेरित शहीद भगत सिंह की माता श्रीमती विद्यावती जी के सानिध्य और विलक्षण क्रांतिकारियों के समीपी प्रोफेसर सरल ने प्राणदानी पीढ़ियों के व्यक्तित्व और कृतित्व को अपने साहित्य का विषय बनाया। वे स्वयं को शहीदों का चारण कहते थे। सुप्रसिद्ध साहित्यकार बनारसी दास चतुर्वेदी ने कहा है, भारतीय शहीदों का समुचित श्राद्ध श्री सरल ने ही किया है। ये बहुत महत्वपूर्ण है। किसके बारे में ये कथन बनारसी दास चतुर्वेदी ने कहा है? तो उत्तर हमारा होगा श्री कृष्ण सरल जी के बारे में कहा है। क्या कहा है बनारसी दास चतुर्वेदी ने? भारतीय शहीदों का समुचित श्राद्ध श्री सरल ने किया है। और क्रांतिकारी पंडित परमानंद ने क्या कहा है? सरल जीवित शहीद हैं। सरल जी के बारे में ये दोनों वाक्य हमें बहुत महत्वपूर्ण लग रहे हैं, इन्हें हम याद करना चाहिए। बनारसी दास चतुर्वेदी ने कहा है, भारतीय शहीदों का समुचित श्राद्ध श्री सरल ने किया और पंडित परमानंद ने कहा है, सरल जीवित शहीद हैं। जीवन के उत्तरार्ध में सरल जी आध्यात्मिक चिंतन से प्रभावित होकर इन्होंने तीन महाकाव्य लिखे हैं। इसमें से पहले का नाम है तुलसी मानस, फिर दूसरा है सरल रामायण और तीसरा है सीतायन। सीतायन याद रखिएगा, पूछा जाता है सीतायन किसने लिखा है, तो ये हमें याद रखना होगा कि श्री कृष्ण सरल ने लिखा है। प्रोफेसर सरल ने व्यक्तिगत प्रयत्नों से पंद्रह महाकाव्यों सहित 124 ग्रंथ लिखे हैं। 124 ग्रंथ बहुत बड़ी बात है और स्वयं अपनी पुस्तकों की पाँच लाख प्रतियां बेची थीं। क्रांति कथाओं का शोधपूर्ण लेखन करने के संदर्भ में स्वयं के खर्च पर दस देशों की यात्रा भी की। पुस्तकों के लिखने और उन्हें प्रकाशित कराने में सरल जी की अचल संपत्ति से लेकर पत्नी के आभूषण तक बिक गए। पाँच बार सरल जी को हृदयाघात भी हुआ, परंतु वे अपनी अंतिम सांस तक लेखन की कार्य करते रहे और सरल जी का निधन जो है वो दो सितंबर 2000 को हुआ है। कृतियों पर बात कर लें तो सरल जी ने 124 ग्रंथों का प्रणयन किया है। नेताजी सुभाष पर तथ्यों के संकलन के लिए वे स्वयं खर्च वहन कर उन बारह देशों का भ्रमण करने गए जहाँ जहाँ नेताजी और उनकी फौज ने आज़ादी की लड़ाइयाँ लड़ी थी।
इन्होंने क्रांतिकारी कोश नामक एक किताब लिखी, जिसमें भारतीय स्वाधीनता आंदोलन के इतिहास को पूरी प्रामाणिकता के साथ प्रस्तुत करने का प्रयास किया गया, किया। यह पाँच अलग अलग भागों में प्रकाशित हुई। पाँच भागों में कौन सी पुस्तक इन्होंने शोध परक पुस्तक लिखी है, वो है क्रांतिकारी कोश। क्रांतिकारी कोश पाँच भागों में लिखी है मित्रों, याद रखने वाली बात है। फिर इन्होंने महाबली भी लिखा है, इतिहास पुरुष सुभाष भी लिखा है, जय हिंद भी लिखा है और इस इनके उपन्यास हैं चटकाओं का सूर्य, चंद्रशेखर आज़ाद, राजगुरु, जय हिंद, दूसरा हिमालय, यतीन्द्रनाथ दास, बाधा जतीन, रामप्रसाद बिस्मिल। निबंध संग्रह में इन्होंने लिखे हैं अनमोल वचन, जियो तो ऐसे जियो, युवकों से दो दो बातें, विचार और विचारक, जीवन रहस्य, मेरी सृजन यात्रा। महाकाव्यों में इन्होंने लिखे हैं चंद्रशेखर आज़ाद, सरदार भगत सिंह, सुभाष चंद्र, बागी करतार, शहीद अशफाक उल्ला खां, कांति ज्वालकामा, अंबेडकर दर्शन, राज्य स्वराज्य तिलक, विवेक श्री और जय सुभाष। काव्य संग्रह में इनके कई संग्रह प्रकाशित हुए, जिनमें से किरण कुसुम, काव्य गीता, राष्ट्रवीणा, सरल दोहावली, क्रांति गंगा, सरल का महाकाव्य ग्रंथावली, जय हिंद गज़लें, सरल मुक्तक, इंकलाबी गज़लें, कौमी गज़लें, बागी गज़लें, शहीदी गज़लें, जीवंत आहुति, श्रृंगार गीत, शहीदों की काव्य कथाएँ, राष्ट्र की चिंता, काव्य कथानक, विवेकांजलि, राष्ट्र भारती, रक्त गंगा, काव्य मुक्ता, मौत के आँसू, भारत का खून उबलता है। महारानी अहिल्याबाई, अद्भुत कवि सम्मेलन, वतन हमारा, हेड मास्टर जी का पैजामा, मुझको यह धरती प्यारी है, काव्य कुसुम। काव्य कुसुम याद रखिएगा, बहुत महत्वपूर्ण है। काव्य कुसुम किसने लिखी है, कविता काव्य संग्रह किसका है, ये पूछा जाता है। काव्य कुसुम है सरल जी का, श्री कृष्ण सरल जी का। स्नेह सौरभ, बच्चों की फुलवारी, स्मृति पूजा भी पूछा जाता है। स्मृति पूजा, बापू स्मृति ग्रंथ, कवि और सैनिक, मुक्तिगान, संस्मरण एकलौता संस्मरण है, क्रांतिकारियों की गर्जना, क्रांतिकारियों की गर्जना, यह इनका संस्मरण है। अन्य में इनकी बहुत सारी कविताएँ हैं, बहुत सारे लेख हैं। संस्कृति के आलोक स्तंभ, संसार की प्राचीन सभ्यताएँ, हिंदी ज्ञान प्रभाकर, देश के दीवाने, शिक्षाविद सुभाष, संसार की महान आत्माएँ, क्रांतिकारी शहीदों की संस्मृतियाँ, सुभाष की राजनीतिक भविष्यवाणियाँ, नेताजी सुभाष दर्शन। इनके बहुत सारे जो लेख, बहुत सारी जो रचनाएँ हैं सुभाष चंद्र बोस पर केंद्रित हैं, इसलिए जहाँ जहाँ सुभाष जी के ऊपर पूछा जाए वहाँ याद रखिएगा कि श्री कृष्ण सरल जी ने लिखा है। तो ये था मित्रों इनका जीवन परिचय। आगे हम पढ़ेंगे कविता मैं फूल नहीं कांटे अनियारे लिखता हूँ। तो आइए हम कविता को पढ़ते हैं और उसे समझने का प्रयास करते हैं। अपने गीतों से गंध बिखेरूं मैं कैसे, अपने गीतों से गंध बिखेरूं मैं कैसे, मैं फूल नहीं कांटे अनियारे लिखता हूँ। मैं लिखता हूँ मझधार भंवर तूफान प्रबल, मैं नहीं कभी निश्चेष्ट किनारे लिखता हूँ। अपने गीतों से गंध बिखेरूं मैं कैसे, वे संबोधनात्मक शैली में बोलते हैं कि अपने गीतों में वे गंध बिखेरें, मतलब श्रृंगार वाला जो सुगंध है वो कैसे बिखेरें। वे अर्थात मैं फूल नहीं कांटे अनियारे लिखता हूँ। अनियारे मतलब नुकीले कांटे जानते ही हैं आप। मैं फूल नहीं कांटे अनियारे लिखता हूँ। मैं लिखता हूँ मझधार भंवर तूफान प्रबल, मैं कभी नहीं कभी निश्चेष्ट किनारे लिखता हूँ। वे अर्थात श्री कृष्ण सरल जो हैं क्रांति की कविताएँ लिखने वाले कवि हैं, वे श्रृंगार की कविताएँ नहीं लिखते। उन्होंने हमेशा क्रांति की कविताएँ ही लिखी हैं और सबके सामने क्रांतिकारों कारियों का की गाथाएँ सुनाई हैं, उनकी प्रशंसा करी है, की है। और मैं लिखता हूँ मझधार भंवर तूफान प्रबल, वे सागर की जो समस्याएँ हैं, जो प्राकृतिक समस्याएँ हैं, मझधार भंवर और तूफान सागर में आने वाली, अर्थात देश में जो समस्याएँ हैं उनके ऊपर प्रकाश डालते हैं। वे कभी निश्चेष्ट किनारे, शांत किनारे नहीं लिखते। मैं लिखता हूँ उनकी बात रहे जो औघड़ ही, जो जीवन पथ पर लीक छोड़कर सले चले सदा, जो हाथ जोड़कर झुककर डरकर नहीं चले, जो चले शत्रु के दांत तोड़कर चले सदा। मैं गायक हूँ उन गर्म लहू वालों का ही, मैं भड़क उठें जो भड़क उठें ऐसे अंगारे लिखता हूँ, मैं फूल नहीं कांटे अनियारे लिखता हूँ। अर्थात श्री कृष्ण सरल जी कह रहे हैं कि मैं उन लोगों की बात करता हूँ जो हमेशा फक्कड़ स्वभाव के रहे और उन्होंने अपने प्राणों की कभी भी परवाह नहीं की, जो जीवन पथ पर लीक छोड़कर चले सदा, उन्होंने कभी भी एक शांत रास्ता नहीं चुना, हमेशा एक कठिन राह चुनी और उस पर चलकर सद दिखाया भी और दूसरों को प्रेरणा भी दी। जो हाथ जोड़कर झुककर डरकर नहीं चले, जो हमेशा वीरतापूर्वक रहे, जो चले शत्रु के दांत तोड़कर चले सदा।
जिन्होंने हमेशा शत्रु अर्थात परतंत्रता देने वाली जो शक्तियाँ थीं, अंग्रेज़ थे, मुग़ल थे, उनके खिलाफ अपना, अपनी दुंदुभी बजाए रखी, अपने युद्ध करते रहे और उनको हराते रहे। मैं गायक हूँ उन गर्म लहू वालों का ही। अर्थात कवि कह रहे हैं, श्री कृष्ण सरल जी कह रहे हैं कि मैं उन क्रांतिवीरों का ही गायक हूँ जिन्होंने अपने लहू में उबाल रखा है, कभी भी उनको, उसको पानी नहीं होने दिया। जो भड़क उठे ऐसे अंगारे लिखता हूँ। वे ऐसे अंगारों की बात नहीं कर रहे हैं जो सुप्त अवस्था में है, वो ऐसे अंगारों की बात कर रहे हैं जो भड़क उठें समय आने पर। ऐसे कवियों, ऐसे कवि हैं जिन्होंने हमेशा क्रांति की कविताएँ लिखी हैं और वही हमेशा लिखी, लिखते रहे हैं। हाँ, वे थे जिनके मेरुदंड लोहे के थे, जिनकी रीढ़ की हड्डी लोहे की थी, जो नहीं लचकते, नहीं कभी बल खाते थे, जो हमेशा अपने मेरुदंड को सीधा रखते थे, जिनके लोहे के उपमा दी गई है कि जिनकी हड्डियाँ, जो रीढ़ की हड्डी थी वो कभी झुकने वाली नहीं थी। हम कभी भी वैसे नहीं थे कि किसी के सामने इस परिस्थितिवश झुक जाएँ, ऐसे व्यक्ति नहीं थे। उनकी आँखों में स्वप्न प्यार के पले नहीं, जब भी आते बलिदानी सपने आते थे। अर्थात उन क्रांतिकारियों की आँखों में कभी भी सुप्यारे सपने नहीं आए। वे जब भी आते थे बलिदानी सपने, प्राण न्यौछावर करने वाले सपने ही उनके स, आते रहे उनकी नींदों में। मैं लिखता उनकी शौर्य कथाएँ लिखता हूँ। मैं उन्हीं अर्थात श्री कृष्ण सरल उन्हीं की शौर्य कथाएँ लिखते हैं। उनके तेवर के तेज दुधारे लिखता हूँ, अर्थात जो दुधारी तलवार है, उनकी तेवर में जो दुधारी पना था, जो धार थी, उन, उनको ही श्री कृष्ण सरल ने हमेशा लिखा है और गाया है। जो देश धरा के लिए बहे वह शोणित है। अगले बंद में बोल रहे हैं कि जो देश धरा के लिए बहे वह शोणित है। शोणित मतलब खून, लहू। जो देश के लिए, देश प्रेम के लिए मर मिट जाएँ, अपना बलिदान दे दें, जो लहू उनके लिए बह जाए वही लहू है, अन्यथा रगों में बहने वाला पानी है। इतिहास पढ़े या लिखे जवानी, वह कैसे इतिहास स्वयं बन जाए वही जवानी है। अर्थात वह युवाओं को प्रोत्साहित करने के लिए कह रहे हैं कि इतिहास पढ़े और लिखने वाली जवानी वर्तमान में नहीं चाहिए इस देश को, जो स्वयं इतिहास बन जाने के लिए उतारू हो वही जवानी है। मैं बात न लिखता पानी के फव्वारों की, जब लिखता शोणित के फव्वारे लिखता हूँ। अर्थात जो युवाओं की कथा है, युवाओं की, ऐसे युवाओं की प्रेरणा देने के लिए वे कहते हैं कि पानी के फव्वारे तो हर कोई लिख सकता है, लेकिन मैंने चुना है क्रांतिकारियों के शोणित के फव्वारे, अर्थात लहू के फव्वारे, फूट पड़ने वाले फव्वारे, उनको ही मैंने लिखना चुना है और मैं लिखता रहता हूँ। मैं फूल नहीं कांटे अनियारे लिखता हूँ, अर्थात मैं गंध वाली फूलों की कहानियाँ, कविताएँ कभी नहीं लिखता। मैं हमेशा कांटे चुभने वाले कांटे ही लिखता हूँ, जो हमारे वर्तमान के परिदृश्य अर्थात आज़ादी के पहले के परिदृश्य थे, उसके उस समय ऐसी कविताओं की आवश्यकता थी और उन्होंने वह लिखी। यह थी कविता मैं फूल नहीं कांटे अनियारे लिखता हूँ। कैसी लगी मित्रों? बहुत ज़रूरी है कि ऐसी कविताएँ भी पढ़ी जाएँ और आप बताएँ कि ये कैसी लगी आपको। बहुत बहुत धन्यवाद।